आगे बढ़ते एक और अपडेट आपको दे दे कि वित्त वर्ष 2024 में नॉन लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर के प्रीमियम में अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है, लेकिन किस सेगमेंट में कैसी ग्रोथ रही है बता हमारे सहयोगी Anurag Shah.
Non life insurance sector ने वित्त वर्ष 2024 के अंदर जो प्रीमियम ग्रोथ दर्ज की है वो साढ़े सोलह परसेंट है। जो कम, तमाम कंपनियों का जो प्रीमियम है दो लाख इकतीस हजार से बढ़कर दो लाख अड़सठ हजार सात सौ पाँच करोड़ हो गया है। अगर प्राइवेट इंश्योरर्स की बात करें तो वहाँ उनका जो प्रीमियम के अंदर ग्रोथ हुई है साढ़े सत्रह परसेंट की दर्ज की गई है। पीएसयू insurance सरकारी कंपनियां की जो ग्रोथ है वो सिंगल डिजिट में रही है, नौ परसेंट रही है। और जो स्टैंड अलोन health insurance कंपनियां जो केवल हेल्थ का कारोबार करती है उनकी ग्रोथ 26 परसेंट दर्ज की गई है। अगर लिस्टेड स्पेस की कंपनियों की बात करें तो न्यू इंडिया insurance का जो प्रीमियम है वो सैंतीस हजार करोड़ तक पहुंचा है साढ़े सात परसेंट ग्रोथ के बाद। आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड का प्रीमियम चौबीस हजार सात सौ छिहत्तर करोड़ पहुंचा है साढ़े सत्रह परसेंट ग्रोथ के बाद। और स्टार हेल्थ का प्रीमियम है पंद्रह हजार दो सौ इक्यावन करोड़ हुआ है सत्रह दशमलव सात परसेंट की ग्रोथ के बाद। मार्च के महीने के अंदर न्यू इंडिया का प्रदर्शन एकदम फ्लैट रहा है। आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड 18 परसेंट ग्रोथ और स्टार हेल्थ साढ़े सत्रह परसेंट ग्रोथ। मार्केट शेयर की बात करें तो पूरे वित्त वर्ष के बाद जो न्यू इंडिया का मार्केट शेयर है वो घटा है करीब पौना परसेंट तक। उसके बाद अब न्यू इंडिया का मार्केट शेयर बारह दशमलव सात आठ परसेंट है, आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड का मार्केट शेयर साढ़े आठ परसेंट है और स्टार हेल्थ का जो मार्केट शेयर है सवा पाँच परसेंट है। पूरे जो पब्लिक सेक्टर की कंपनियां हैं उनका मार्केट शेयर अब हो गया इकतीस परसेंट, प्राइवेट insurance कंपनियां हैं उनका मार्केट शेयर हो गया है तिरपन परसेंट और स्टार हेल्थ जो स्टैंड अलोन कंपनियां हैं जिसमें स्टार हेल्थ भी शामिल होती है, health insurance कंपनियां, उनमें अच्छी ग्रोथ दिखी है और उनका जो मार्केट शेयर हो गया है साढ़े ग्यारह परसेंट। तो जो प्रदर्शन रहा है पूरे नॉन लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर का एफ वाई ट्वेंटी फोर का, वो उम्मीद से काफी बेहतर रहा है।
ओके।